हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के उदयपुर समाचार में आपका स्वागत है। उदयपुर के गोगुंदा थाना इलाके के जसवंत गांव में पावर हाउस के पास एक कारोबारी का बड़ा ही मामला देखने को मिल रहा है। दरअसल गोगुंदा थानाधिकारी दलपत सिंह ने बताया कि प्रार्थी बाबूलाल मेवाड़ा ने लिखित रिपोर्ट देकर बताया कि उनके साथ मनीष कुमार पिता महेंद्र मेवाड़ा, ललित पिता रमेश, हरिपाल सिंह सहित चारों ललित की कार में सायरा से गोगुंदा आ रहे थे। इसी दौरान तरपाल घाटी के यहाँ रोड पर बाइक पर दो युवक पहले से रास्ते में खड़े हुए थे। सड़क पर रुककर उन्हें साइड में करने को कहा तो युवकों से उनका विवाद हो गया था, जिसके बाद आपसी समझाइश के बाद मौके से रवाना हो गए थे। सभी लोग कुछ देर बाद झाडोल स्थित उसकी शराब की दुकान पर पहुंच गए। उसके बाद दुकान पर तीन मोटरसाइकिल और एक कार में कुल आठ से दस युवक आए, जिसके बाद ललित के साथ उन्होंने विवाद किया और इस घटना को अंजाम दिया। ललित के बेसुध होने के बाद सभी युवक मौके से फरार हो गए थे। ललित को गोगुंदा सीएचसी लाया गया, जहां पर डॉक्टरों ने उसे घोषित कर दिया। इसी दौरान पुलिस ने बताया कि हरीश कुमार मेवाड़ा की सूचना पर पवल पालीवाल, विजेश पालीवाल, ललित पालीवाल और गौतम मेहता को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं दूसरी ओर कारोबारी की इस घटना के बाद जानकारी सोशल मीडिया से लोगों तक पहुंची। इसके बाद उदयपुर, पिंडवाड़ा, सायरा सहित आसपास के क्षेत्र से सैकड़ों समाज के लोग एकत्रित हो गए। लोग घटना का विरोध दर्ज करवाने के लिए थाने पहुंच गए। समाज के लोगों ने सभी को गिरफ्तार करने और उन्हें सजा दिलवाने की मांग की है। सो दोस्तों, उदयपुर मामले से जुड़ी हर छोटी से बड़ी खबर की अपडेट जानने के लिए बने रहिए चैनल के साथ। अगर चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।